नवगच्या के तेत्री गांव स्थित शक्तिपीच देवी दुरगा मंदिर का इतिहास 423 बर्ष पुराना है 1600 इश्वी में मंदिर की स्थापना की गई यहां सालों भर भागत आते हैं रोज पुजा होती है वर्षों पहले तेत्री के लोगों को स्वापनाया था कि कलबलिया धार में एक मेद पड़ा है 5-6 लोग मेर उठा कर तेत्री लाने लगे इसी बीच मंदिर वाले स्थान पर मेर को रख कर विश्राम करने लगे तभी खरीक के काजी कोरेया गाव के कुछ लोग मेर खोजते हुए आ गये वे लोग मेर वापस ले जाना चाहते थे किन्तु मेर चस्से मज नहीं हुआ तब से इसी जगा स्थापित कर भव्य मंदिर का निर्मान किया गया नवगच्या के तेतरी गाव स्थित शक्ति पीच देवी दुरगा मंदिर का इतिहास 423 बर्ष पुराना है 1600 इश्वी में मंदिर की स्थापना की गई यहां सालों भर भागत आते हैं रोज पुजा होती है वर्षों पहले तेतरी के लोगों को स्वापना आया था कि कलबलिया धार में एक मेध पड़ा है 5-6 लोग मेर उठाकर तेतरी लाने लगे इसी बीच मंदिर वाले स्थान पर मेर को रख कर विश्राम करने लगे तभी खरीक के काजी कोरेया गाव के कुछ लोग मेर खोजते हुए आ गए वे लोग मेर वापस ले जाना चाहते थे किन्तु मेर चस से मज नहीं हुआ तब से इसी जगा स्थापित कर भव्य मंदिर का निर्मान किया गया नवगच्या के तेतरी गाव स्थित शक्ति पीच देवी दुरगा मंदिर का इतिहास 423 बर्ष पुराना है 1600 इश्वी में मंदिर की स्थापना की गई यहां सालों भर भाक्त आते हैं रोज पुजा होती है वर्षों पहले तेतरी के लोगों को स्वापना आया था कि कलबलिया धार में एक मेद पड़ा है 5-6 लोग मेर उठा कर तेतरी लाने लगे इसी बीच मंदिर वाले स्थान पर मेर को रख कर विश्राम करने लगे तभी खरीक के काजी कोरेया गाव के कुछ लोग मेर खोजते हुए आ गए वे लोग मेर वापस ले जाना चाहते थे किन्तु मेर चस से मज नहीं हुआ तब से इसी जगा स्थापित कर भव्य मंदिर का निर्मान किया गया नवगच्या के तेतरी गाव स्थित शक्ति पीच देवी दुरगा मंदिर का इतिहास 423 बर्ष पुराना है सोला सौ इश्वी में मंदिर की स्थापना की गई यहां सालों भर भागत आते हैं रोज पुजा होती है वर्षों पहले तेतरी के लोगों को स्वापना आया था कि कलबलिया धार में एक मेद पड़ा है आज 6 लोग मेर उठाकर तेतरी लाने लगे इसी बीच मंदिर वाले स्थान पर मेर को रख कर विश्राम करने लगे तभी खरीक के काजी कोरेया गाव के कुछ लोग मेर खोजते हुए आ गए वी लोग मेर वापस ले जाना चाहते थे किन्टू मेर ज़ते हुआ